पूरा मुल्क जो है वो पाकिस्तान और भारत का क्रिकेट मैच देखने में मगन है ये क्रिकेट कम होता है और नर्फ की गेम असाब की जंग जो है वो ज्यादा होती है एक तरफ और ये मैच चल रहा है और तमाँ पाकिस्तानियों की दौा है कि पाकिस्तान आज का ये मैच जीते क्योंकि हमारे लिए ये फाइनल मैच वर्ल्ड कप के फाइनल मैच से भी बड़ा बन जाता है जब भारत मद्दे मुकाबल होता है और दूसरा स्यासत की मैदान में बात करें तो एक मैच कल बलोचिस्तान इसम्बली में खेला जा रहा है और वहां पर देख रहे हम बड़े अर्से से प्राक्टिस जारी थी नेट प्राक्टिसेज वॉम अप मैच जा रहे थे आप देखें सोशल मीडिया पर जाम कमाल सहाब के जो बयानात आए जो उनके ट्वीट्स रहे ऐसा लगता है कि शायद उन्होंने भी एक्सेप्ट कर लिया है या उनको भी ये नजर आ रहा है इस अक्सरियत को देखने के बाद कि कल वो इस मैच में हार जाएंगे लेकिन साथ ही साथ उन्होंने कुछ सवालात भी उठा दी हैं वो भी जर आपके सामने रखते हैं एक तो उन्होंने वजीराजम इमरान खान साथ से कहा कि वो अपने एर्दगर्द जो लोग हैं उनका जायजा लें फिर ये भी कहा कि यहां पर ये जो नुकसान होगा उसके जिमेदार बाब के नाराज ग्रूप के लोग होंगे पीडियम के चंद लोग होंगे चंद माफियाज होंगे और पीटी आई भी इसमें शामिल होगी फिर ये भी कहा कि वजीराजम इमरान खान फेडरल मेंबर्स को कहें कि वो बलुचस्तान के मामलात में मुदाखलत ना करें सो जाम कहां उनके खिलाफ ये कॉंस्पिरसी जो है वो हुई जो बकॉल उनके कॉंस्पिरसी है बकॉल उनके साज़श है और वो कहते हैं कि मुझे निकालने के लिए तमाम रकीब जो हैं वो अब इकठे हो गए हैं इस पे एक तो बात करेंगे महमानों का आप से तारुफ करवाद सेनिटर जहाँजेब जमाल दीनी साब हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर राहनुमा बीन पी मेंगल लाक शहवानी साथ हमारे साथ मौजूद हैं तरजमान बलोचस्तान हुकूमत हैं शहजादा जुलफिकार साथ हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफी हैं तज्याकार हैं और आप चारों को ही हमने आज क्रिकेट मैच तो नहीं देखने दिया लेकिन कल बलूचिसान इसंबली में हमने का मैच पर आप से बाद कर लें पहले तो शहजादा जुर्फिकार सब आपका तज्जिया जरा जाए कल क्या लग रहा है आपको कि बलोचिस्तान इसम्बली में ये मैच किसके हक में जा रहा है देखें इस वक्त तो बिलकुल मैच तो बिलकुल जिस तरह ओवर्स कम रह जाते हैं और आप शायद उसको आपने जो टार्गेट दिया जाता है और उस टार्गेट को आप मीट नहीं कर रहे हैं बिलकुल ये वाज़ है और जाम कमाल उसाब उनके साथी खुछ जानते हैं कि इस वक्त उनके पास नंबर गेव में कमी है लेकिन वो इतने कॉने कॉन्फिडेंट है कि उनके जो एनपी के दोस्त हैं आपके कुछ अराखीन है जेड़ोपी का एक बंदा उनके पास है पीटी आई के भी शायद पहले थे अब जब उन्होंने रवया देखा प्राइम निस्टर का तो शायद उस पे वो बैंक नहीं कर रहे हैं लेकिन वो कह तो नहीं रहे हैं वो अपने इत्यादी कह रहे हैं इस वक्त लेकिन मेरे नुक्ते नजर में शायद पीटी आई का इसलिए कि जब कल उनके पास सादिक संजरानी साभ जो बहुत क्लोस समझे जाते हैं प्राइम निस्टर से और उनके डिफेंस मिनिस्टर जो पीटी आई के हैं जी वो आए और उनके दिया कि जी और प्राइम मिनिस्टर को भी इन्हें उन्हें कन्विंस किया कि नंबर गेम में वो लूस कर गए हैं हमें उनको continue इमायत करने का कोई फाइदा नहीं है और इनको का क्या प्रेजाइन करें और उनोंने बड़ी मुश्किल में डाल दिया इस वक्त जो लोग बड़ी में गेला आगे चाहा जाता है मुश्किल में मुश्किल में ट्विक्त का क्या क्या पाइदा आधा साथ ब्रुटि में वन्योंने इसलिए ये उन्होंने स्टार्ट किया और उनके लिए मेरे शाल में आगे उनकी नजर जो कहा जाता है मूमन के 2023 के एलेक्शन में उनकी एक नजर चीफ मिनिस्टर्शिप पे भी है और उनमें ये सलाईतें इस तरह सी हैं ये मानना पड़ेगा कि वो जिग जैंक बड़े उन्होंने बड़ा असाबी जंग थी बड़ा उन्होंने जाम कमाल साब को बड़ा वो ट्रैप करने की कोशिश की कि वो स्तिफा दे देंगे बहुत से मामलात हल हो जाएंगे कराची से नवाब सनावला जहरी को नहीं आना पड़ेगा और कोई ऐस तरह वो नहीं होगा और यह बड़ा बड़ा मुश्किल में उन्होंने डाल दिया आज भी एक ऐसे शख्सियत हैं इसलामबाद से और वो भी मेरे शायल में कोईटा में हैं और अभी तक शायद मुलाकात उनकी नहीं हुई है उनके मुलाकात हो जाएगी लेकिन कुछ बड़ी शख्सियत हैं आप र रिकवा है जाम कमाल साब को लेकिन साधिया लेकिन यह दरू कह दो हूँ बड़ी शख्सियत का अमल दखल बहुत है बुलिस्तान जी जी और अगर वह और मेरा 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 तद्जिया है वो भी इदर आये हैं और इनको मनाने के लिए के मामलात बहुत हो जाएंगा आप सिती आप मुझे निकाल दे वो नौकावड़न्स अब शयद नौकावड़न्स ना आये और उनको इस्तीफे पर मजबूर किया जाएं अलाकर इनके पास गेम भी पूरे हैं 41 इनके पास हैं इस तरह उकलेम करते हैं और है भी तो बहुत आर इनके पास बड़ा अच्छा मोक है कि उनको वोट आउट कर दें, उनको डिप्राइब कर दें, 41 से उनको निकाल देना, बड़ा इनका जबरदस हो भी होगा. ये बड़ा इंटरस्टिंग पॉइंट आपने रेस किया है, क्योंकि ये मैं, ठीक है, मैं सैनेटर जहांजेब जमाल दीनी साब आपसे पहले तो ये इस पे बात कर लूँ, ये जो शैजादा जुल्फिकार साब भी बात कर रहे हैं, क्योंकि ये खबरे आई, जिस रहा इन्ह एद हम इतमाद आप लोगों के हक में जाएगी, जामसांप के खिलाफ ही जाएगी, तो फिर ये बार-बार क्यों बात की जा रही है, कि इस्तीफा दे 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 दें, अगर वो इस्तीफा नहीं भी देते तो कल तो आपके पास वैसी रास्ता है, कल 11 बजे वैसी वोटिंग हो होती है उसकी बुन्यादी कुछ वजवात तो होंगे कुछ कमदोरिया होंगी वो को जो कुमरान होंगे होते हैं यहां पर चीफ होता है सुबे का उसमें कोई कमदोरी पदारों को इस्तमाल करते हुए अगर आप लोगों को जो ना ओट देने से इस्तिराब करवाएंगे उससे कहीं पर बंद करवा देंगे या ओड के दिन जो ने कहीं मभूस रहेंगे तो इसका मतलब यह होगा कि जमूरत पर आपका अपना यकीन है नहीं अगर आप जमूरत यकीन करते हैं तो जो बंदे इस वक्त आपके कंट्रोल में या कहीं पर आप उसे रख चुके हैं उन्हें आदादाना आप छोड़ दें अलेकल जो ना इंतखावात आपके जो ना मेरे खाल में होटिंग होगी ओटिंग में इस तर्म चीज़ें किलियर होंगी जाम साहब म उकालपत में जाएंगे तो जाहर है उशिक इसका जाएंगे अब इसमें कमज़ोर पहलू यह है कि लेकिन आप तो कहरें ना कि आपकी गिंती पूरी है जाना मुदाखलत आना जाना और लोगों पर प्रेशर डालना कि बाप इसे ओड़ दे उसे ओड़ दे अब जाने यह जो प्रेशर सिंड्रोम जमारे आप आपकी नजर में कौन लोग हैं यह जिंका जिकर जाम कमाल साब ने अपनी ट्वीट में किया कि वजीर आजम अपने भी लग रहा है कि फेडरल गावर्मेंट के हैं जिन्हों ने मदाफ़त कि लिए पीडियम को तो आप पीडियम को आप सेपरेट लगते हैं पीडियम वैसे भी उनके जो बोड़ गुड़ बुक्स में है नहीं शुरू से आज तक लेकि तौले पैदा होता है कि पीटियाई तोर पी यह है कि डिस्क्रिमिनेशन उसकी कोशिच यह रही है कि मैं अपने पसंदीदा चेर दस बारा जो आना वज़रा को पालता रहा हूं संबालता रहा हूं उन्हें जो नहीं जो आपके जो कह रहे हैं कि उनकी अपनी कमजोरियां ही रही हैं जिसकी वज़ा से ऐसा हु हूंगी कि आपको क्या लग रहा है जाम कमाल साहब के लिए ये जो मुश्किलात आईं और कल ऑविसली उनके खिलाफ इस तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग भी होने जा रही है वो क्या अवामिल थे वो क्या अनासर थे क्या महरकात थे जो उसका सबब बने तेंकियो ये गौर्नमेंट जो जिस टाइम फाब हुई थी मकसद तो यही था कि पांच साल हम कम्पलीट करें और अपनी अवाम की खिदमत करें एक टीम होती है टीम का एक सरबरा होती है उनकी जिमदारी होती है कि वो अपने टीम के साथ सला और मशूरे के तेथ इस सूब के महामलात को चलाए हवाम को मुतमें करें हवाम की बनियादी जो नीड हैं वो जो जो जरूरत हैं उनको पूरा करें लेकिन इस तीन साल के जो पीरड था जाम ने हमेशा अपने को अकल को समझा ना किसी से सला की ना किसी से मशूरा किया तो उनों ने जो बलोचिस्तान की और डियलोमिंट की जो वो बातें कर रहे हैं उन्होंने सिर्फ तीन चार इसे हलकूं में ज्यादे से ज्यादा फोकस की और वो एक अपने तोर पे की जहन बना रहा था कि आने वाले 23 के इलिक्शन के बाद में मजीद 2028 तक बरा जमार रहूंगा लेकिं हम समझते हैं कि उसकी टीम के साथ जो तालुकात बनाने का था इस पूबे को चलाने का था उसकी हटदर्मी उसकी अनापरिस्ती ने ये हालत आके उसके सर पे कड़े किये हैं तो एक पार्टी बनाए गई जो बाप के नाम पे जल्द से जल्द ये पार्टी बनाए गई हम तो उसके इत्यादी है यह इस सूबे में पहली दपा है कि एक मैने के अंदर पार्टी बनाए गई उसको बीस पचीस सीट मिली सेनेट में उसकी अच्छे खासा तादाद हुई नेशल इसंबली में पांच सीटें उनकी हुई एमारे पार्टी उनने बीस बीस साल स्ट्रगिल किये हैं इतनी बड़ी इस्टिंट नहीं थी मरकज का भी सपोर्ट था इसको तो वजवात जाम होते हैं जाम एक नाकाम वजीराला रहे इसलिए यह हाला उसके लिए यह आज प जाम को इखलाकियात उस सियासी इखलाकियात की हम जो बातें करते हैं वो भी कभी दर्स देते हैं तो उन्हों ने बीस तारीक को हमारे पांच बंदों को अगवा करने की कोशिश की गई किसी हद तक वो कामयाब हुआ बाद में नाकामी उसकी रही कि हमने बड़े पेमाने के स्ट्रिगल किया और वो पांच जो हमारे तीन खवातिन लाला रशीद भी साथ ता लेकिं बाद में आ गिया जी इसके साथ ही हम समझते हैं उनको जरूत कैसी मेसिस हुए अगर आपके उनके पास कोई मिजार्टी थी तो आज़ादाना जमूरी एक अमल ता प्रासिज च गायब भी किया गया इखवा भी किया गया इसका जवाब जरा लाकिश हैवानी साथ आपसे लेते हैं लेकिन बड़ा आहम नुक्ता जो मीर साथ ने यहां पे रेस किया है कि देखें इजाम कमाल साहब एक जमात अलग बनी एक तमाम हम कहते हैं कसीर नजरियाती लोगों को वो इसमें एकठा किया गया मरकज की सपोर्ट तमाम बासर लोगों की सपोर्ट होने के बावजूद क्या वज़ाए कि वो इस नहज़ तक ये मामला आ गया और उनको आउट करने के लिए ये करारदादा आ गए देखे नाराजगियां ग्रीवेंसेज अपॉजिशन में भी हो सकती है गवर्मिंट ट्रेजरी बेंचेज में भी हो सकती है कैबिनेट में भी किसी गर में भी और तीन साल तो जाम कमाल साब ने असद बलूच साब भी उस कैबिनेट का इसा रहा है और असद साब एस अमिनिस्टर हों की जबरदस परफार्मिंस रही है और बलूच साब लिए जो इतनी डिवलप्मिंट की गई है ये सिर्फ जाम कमाल साब भी नहीं बलके एक एफ़र्ट पुट किया है पूरी कैबिनेट ने पूरे गवर्मिंट ने और जो एक असद मुलाकात कम करते थे वक्त कम देते थे ये एक में इशू रहा है और इसी के बुनियाद पे कुछ ग्रिवेंसिस रहे हैं लेकिन डिजाइन जो है जो हमें समझ आती है वो 13 सेप्टमबर को वोट अफ नो कान्फिडन्स जो मूव किया गया वो पीडियम की तरफ से किया गया वो हमारे दोस्तों की तरफ से नहीं किया और इस बात का इतराफ जो है एके MPA है पीडियम के लाइफ शो में उन्हों ने इतराफ भी किया कि चिंगारी ये हमने लगाई है और ये जो बिसाथ बिचाया इन्होंने लेकिन पीडियम को अपने स्ट्रेंथ पे यकीन नहीं था वो कोशिश जा रही है और अब कल जो मैदान सजने जा रहा है और ये तो आप जो खहरे है चले पीडियम ने कियो जिसने भी कियो उन्होंने आग लगाई जो भी है लेकिन ये तो आविसली सियासित का हिस्सा है वहाँ पे आप लोग अपने हरीफों के खिलाफ ऐसे ही करते हैं तरीक अदमाद आना अर्ली इलेक्शन हो जाना इना उस तबदीली आ जाना ये तमाम चीज़े डिमॉक्रिसी में होती हैं जमूरियत में होती हैं लेकिन अगैन मेरा सवाल ये है कि फिर तमाम तर सपोर्ट होने के बावजूद भी यानि फिर यही तसलीम कर लिया जाए है कि जाम कमाल सहाब ही उस तरीके से हकूमत को नहीं लेकर चल सके उसी में उन्ही को उनके तर्जे अमल की वज़े से कामयाबी नहीं हो सकी क्योंके सपोर्ट सारी उनके साथ थी देखे अगर अकूमत गवर्ननस डिलिवरी का नाम है तो तीन सालों में जो इतनी डिलिवरी हुई है कोई एक सेक्टर बता दें जिसी पीछे चोड़ा होगा बलुश्तां की पहला कैंसर ऑंस्पीटल इसी गौ़र्मेंट में शुरू हुआ पीड्ज ऑंकोलोजी इसी गौ का इसी गौवर्मेंट में बना पांच नया उस्पीटर्स बने दो स्पेशल एकनामिक जोन्स बनने जा रहे हैं तीन मार्वल सिटीज हैं चार मिनी इंडिस्टल स्टेट्स हैं तेरा बार्डर मार्कीट्स हैं असद बलुश्ताब के मैक में का एक जीवल है जिस पे सब को आजा होनी के चाहिए बलुश्तान आवामी इंडावमेंट फंड बलुश्तान आवामी इंडावमेंट फंड में एक लाग से एक करोड रुपे तक किसी आउन गरी पेशन को फंड किया गया है पंदरा सो ऑपोजिशन जो है वो इससे इखतलाव करेगी मैं मैं जब और सियास्त हुई आविजिसली सियासदानों का काम है सियास्त करना सिर्फ और सियासी बयानबाजी या सियासी जो हमारी सियास्त के अंदर एक ग्रीवेंसें उसकी नजर हो गए है या परफॉर्मन्स भी कही न कहीं बड़ा सवालिया निशान रही है देखें बात यह है कि वामेंस grievances की वज़ा बनी है इसलिए कि opposition जो है उनके उनको जरूर एक इशू था कि हमें आपने PSDP में और fund में जो development fund है वो उसमें आपने हमें ठीक share नहीं दिया वो उनको हो सकता है grievances और opposition का काम ही होता है कि opposition जो है वो corruption के इजामात लगा है और पता नहीं क्या क्या कुछ करके और अपना एक लीडर उसके लिए कोशिश करे और अपना एक लीडर सामने लाए और उस government को अटा दे लेकिन opposition इस तरह नहीं किया विदिना पार्टी जिस तरह रख साब ने का बिलकुल विदिना पार्टी जो है चीजें उठी लेकिन ये बिलकुल बाद तीन साल के बाद जो है अगर कोई ये कहता है कि जाम साब अखले कुल अपने आपको समझता है तो तीन साल के बाद इनको क्यों पता चला या अगर मीर ताज मौमद जमाली मरूम हो या उसके बाद अख्तर मेंगल साथ असद बलोच उस पार्टी में थे और उसके बाद जाम यूसफ साब हो जो इनके वालिद है या नवाब असलम रहिसानी या डाक्टर मालिक या नवाब सनावला जहरी प्रेशर बढ़ जाता है दो तीन साल के बाद जो है ये लोग तमाम प्रेशर जो है वो उठाना शुरू कर देते हैं और कहते हैं कि जनाब इनको फार्ट करें इनको निकाल दें क्योंके प्रेशर पोस्टिंग ट्रांसफर है और ये मिजाज है हमारे MPA का कि वो खुली चूप चाते हैं और वो चाते हैं और मेरे ख्याल में नवाब असलम रहसानी के दोर में कोई मेरे ख्याल में इसको डिनाई नहीं करेगा कि खुद MPA खुद अपने अपनी डिपार्टमेंट से वो लेते अब फाइल लेते और चीफ सेक्टरी से लिखवाते और वो इसका इंतिजार नहीं करते कि पूरा प्रॉपर चैनल से सारा कुछ जाए अच्छा यानि आप ये कह रहे हैं कि ये तमाम MPS जो थे अगर इनको खुली आजादी मिल जाती ये छूट मिल जाती कुदूस ताब का 6 महीने सब के सामने है कुदूस इस वक्ट फेवरिट है फेवरिट क्यूं है? इसलिए जे उसके 6 महीने थे उस 6 महीने में अपोजीशन ने भी उस वक्ट दी जब निकाला उनको नवाब सनावला जहरी साब को force किया और उन्होंने स्टीफा दिया जब वो लूज कर गए अपने majority और उसके बाद सब खुश रहने लगे और लेकिन अब भी यही मुझे नजर आता है कि जाहर है यह grievances उनके उनके solution partner को भी थी कि बाद चीजें उनके तबियत के मताबिक स्मूशन नहीं चल रहे हैं यह अच्छा वेरी इंट्रस्टिंग तो यह अगर डॉक्टर जमाल दीनी साब मुझे इस बताएं कि यह वो इनके अपने लोग जो बाप पार्टी के थे जिनको अब हम नाराज अराकीन कहते हैं या फिर जो भी ऐलाइज थे अगर उनको यही तमाम चीजें मिल जाती हैं जो जुझार जिनकी जाने बिशारा कर रहे हैं और बार बार जाम कमाल साब भी यही कहते थे कि भाई मैं उस तरीके से अख्टियारात इंको नहीं दे सकता कि जिस पर स्कूरूटनी ना हो जिस पर जांच पर ताल ना हो जिस पर नजर ना रखी जा सके और यही सबब बनाएं उनको निकालने के लिए देखें जी जो अलफाद मेरे दोस्तों ने आपके सामने पीश किए मैं इससे इतिफार नहीं करता उसकी वजवाद मैं आपको बताओं जब तक आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे उस वक्त आपके दोस्त पार्टी के और उसके मुखालफीन जो आर चुके उनको पचीस से तीस क्रोन रुपए जेफ खरचा और बाकी एक अरब के करीब उनको पीएज़ डीपी में दिया जाता है यह उनको मिलने के इलावा जो खराब पेलूस में निकला आती है यह है कि यह जो ना इक्दियारात मामूली से एक पी एन उसके ट्रांसफर को भी जाम साब ने अपने जेब में रखा हुआ था एक सेक्टी चोड़े से सेक्टी मैं बताओं कि आपको एक जोड़े से टीचर की भी ट्रांसफर उसके उसके बगएर नहीं होती थी और आप अ कहता है अप्रूव किया जाता है और उसे फैडल गौर्मेंट बेज दिया जाता है ताकि फैडल गौर्मेंट से फंट लाए जाए जाए लेकिन इसकी डिस्क्रिमिनेशन यहां तक है कि सीएस को इन्होंने कहा हुआ था कि अपोजिशन का कोई भी फाइल जब तक मैं उसे देख नलो अप्रूव नहीं करो उस वक्त तक आप मुझे नहीं बेजे दो सीएसस ने निकाल दिये और अब यह कहते हैं कि जो नहीं यहां पर यह रसमें हैं जमूरियत नहीं कोई चीज यहां पर ती नहीं अब आप अंदादा लगा हैं कि हमारे से आप अपोजिशन से त लेकि सौले पेदा होता है कि आप अपने लोग जो आपके साथी थे आप कहते हैं कि मैंने इन्हें फंद भी दिये इन्हों ने इससे मुस्तफीद बे वे इसके बाद आप इस अब तक आप से मुस्तफिद हैं कि इस वक्त चानला कमसकम 22 22 बंदे आपके आपके आप कि हुए मैं ब्रेक ले लूँ ब्रेक से वापस आएंगे मीरसदुल्ला साब की जाने बे जाएंगे कुछ सवाला तो उनके लिए बिजुल्फिकार साब ने रेस की हैं उनसे जवाब लेंगे एक वक्वे के बाद वल्कम बैक प्रोग्रेम एक बाद फिर से खुश्रामदीद मीरसदुल्ला साब जुल्फिकार साब ने कुछ सवालात उठाएं हैं जो बाप के अपने लोग थे या जो इत्तहादी थे आप लोगों को उन्हों ने पूचा कि भाई ये तीन साल के बाद ही जाएंगे फिर साब जो हैं वो आपको अकले कुल क्यूं लगने लगे पहले क्यूं नहीं लगे आप लोगों के तो फंड्स का भी मसला नहीं था आप लोगों के साथ तो डिस्क्रिमिनेशन भी नहीं हो रही थी फिर क्या वज़ा हुई देखें एक चीज़ अपनी जगा असूली तोर पे चीज़ों को देखा जाए शुरू में जब गौर्नमेंट हमने बनाया था उस गौर्नमेंट के कुछ पेरावीटर्स थे उसके हवाले से हवारी तजावीज थी हमारा मौकिफ था हमने विजन अपने दिया मैं बेन पी अ फबिल एक यह के हमरी के मिटे के मिटेंग में हमने उनको बताया के मिटेंग का बाद भाद वटेंग की हमने बताया वो हमेशा एक लब्स इस्तिमाल करता है डन लेकिन उन्होंने पिर अमल नहीं किया ये सिलसिवा चलता रहा उसकी जो रविया था वो जमूरी अमल से वो प्रासिस से गुजरा तो कहते हैं लेकिन उन्होंने किसी को वो इज़त वो रिस्पेक्श नहीं दी जो शुरू में हमा कैसे जीत के सिंगल इंपिये है वो फिर मजमूवी तोर पे मिल मिलाके हर इलाके के जो वहां से रोगों ने अपनी मेंडिट ली है वो एक बंदे पे इतिबार करते हैं उनको सपूर्ट करते हैं वजीराला बनती है इसका मतलब हरके यह नहीं होगा कि आप उसके अलके में जाम साहिब ने अपने हलके में 22 अरब रोपे लेके गए हैं और वो बलूचस्तान की बात करते हैं बलूचस्तान में आदा बलूचस्तान तो अपोजेशन के पास है जनून ने अपनी हलकों से अवाम ने उनको मेंडिट दीती हमने केविनिट में भी बोला असंबली के फल उनके हलकों में पैसे तो दिये लेकिन उन लोगों को दिया जो उसके लाइक डिसलाइक में थे जनून ने इलेक्शन में इससा भी नहीं लिया ता तो ये ऐसी चीजें हैं ये एक हवस्ता उनका ठीक है इस जमुरी अमल को उनोंने सई तरीके से चलाने की कोशिश नहीं की बातशाथ अलग चीज़े तो हम समझते हैं कि तीन साल बाद जो कह रहे हैं कि आपको याद कैसे आया हम समझते हैं हमें याद तो पहले था वो जो एक कमिट्मिंट था जो हमारे साथ एग्रिमिंट था उस पर अमल उसने नहीं किया आज इसलिए उसको यह रिजल्ट नजर आ आज हमारे साथ नहरा था चाराज कि आप देंगा नारास तो हम पहले थे आप ने टाइम दिया आपने जासे कहा कि रहठी पर कहे दे ने वह रहा कि कि अठार के बोके हैं और लालच के बोके हैं ये भी अपना शूक पूरा कर ले हैं उन्हों ने जैसे आज ट्वीट में अ एपने अख्तियार जो है वो अपने ग्रूप के लोगों पर छोड़ दिया है, तइधादियों को दे दिया है जो मेरे साथ खड़े हैं, तो उनको इस ताइम पर क्या मशवरा दिया जा रहा है, उनके अपने करीबी साथ़ियों की तरफ से क्या कहा जा रहा है पिछले दिनों जो खबरियाईं के इस्तीफा दे दिया उन्होंने तरदीद कर दी के इस्तीफा नहीं दिया बहुत लोग सोच रहे थे कि तहरीक एदम इतमाद से आउट होने से बहतर है कि वो खुद ही रिजाइंग कर देंगे क्या अभी भी इसके कोई चांसे मौजूद हैं इसे अराकीन हैं जो कहते हैं कि जी ग्यारा बजे वोटिंग से पहले ही रिजाइंग कर दें कि जो लालिच की बातें कर रहे हैं जाम साहब को हमने सीम बनाया सीम का मनसब एक इतनी बड़ी पोस्ट है कि वो तो 24 गंटा भी काम करें इस पसमांदा सूबे के लिए मेरे ख्याल में कम रहेगी मुदतों से ये पसमांदा सूबा रहा इसकी डियूलमेंट के लिए पलान होती है लेकिन जाम साहब सीम के इलावा पी एंडी का डिपार्मेंट भी अपने पास रखा हिल्थ का डिपार्मेंट भी अपने पास रखा माइन्स का डिपार्मेंट अपने पास रखा इनोंने जंगलाद का डिपार्मेंट अपने पास ही रखा तो ये हवस किस की है दूसरी बात ये है हवस उन लोगों की होती है माज़ी से इसके दादा पिर पर दादा पिर वालिद इसका अभी खुदे अपने बेटे को भी त्यार कर रहा है तो हवस किस चीज़ को बोलते हैं मैं समझता हूँ कि जमूरी अमल में 20 तारी को आपको लगता है कि वो 34 बंदे 34 बंदे उटके जाम साथ के खिलाप उन्होंने लोग कांफिडेंस मुशन में इससा लेकर जमूरी अमल को साबित कर दिया तो वो फिर भी अभी बेटे हुए हैं बराजमा बेटे हुए हैं खुद कहते हैं मेरे पास 26 लोग है 26 तो गौर्नमेट तो नहीं कर सकती है उसके लिए साधा अक्सरियत जो बनती है 33 बनती है मैं हया ही समझता हूँ कि जो लालच की उन्होंने बात किये तो वो खुद अपने सा सवाल कर रहा है जवाब उसके खुद अपने इस अमल में खुद ही है मेरे ख्याल मैं ऐसी जवाब देने के लिए कुछ जाम साहब ने अपनी बहुत से चीज़ों को जो इल्मी और सलायत हैं इस दोरान वो शेकिस्त खुर्दा हैं अभी जो हमें कहे रहा हैं कि मैं तो इस्तीफा देने के लिए त्यार हूं लेकि मेरे कुछ डीमांड है तो हम कहते हैं कि जो शेकिस्त खुर्दा लोग होते हैं और्ज करते हैं, डिमार नहीं करते हैं, रीक्वेस्ट करते हैं हमने सुना था, हमने सुना था, कि ये बात कही जा रही है उनकी तरफ से कि स्टीफाः फो दे देंगे, लेकिन ये पहले परीकिद आदम memoat जो ये वापस ले ली जाए, मुझे एक ब्रेक लेनी है ब्रेक से वापस आकर इस पर भी जरा बता दीजेगा कि ये इसमें कितनी हकीकत है, मैं जमाल दीनी साब से पूछ लूँगी, पर शेवानी साब हमाजूद है तो उनसे भी जानेंगे कि वो दोस्त उनके क्या मशवरा दे रहे हैं जिस तरीके से जम साब कहते हैं कि मैंने अपना इख्तियार अपने जो इतहादी हैं या अपनी बाप पार्टी के जो लोग मेरे साथ खड़े हैं उनको दे दिया है और वो फैसला कर दें एक ब्रेक ब्रेक से वाप पिस आएंगे डिसकुशन को आगे बढ़ाएंगे स्टे टून्ट वल्कम बैक प्रोयाम है एक बाप फिर से खुशामदीद ल्याकर शेवानी साब पहले तो ही बता दीजेगा कि दोस्त उनके क्या मशवरा दे रहे हैं करीबी लोग इताहदी बाप पार्टी के लोग जो उनके साथ खड़े हैं जैसे उन्होंने कहा कि वो फैसला कर दें इक तो उनको अभी तक क्या फैसला दिया जा रहा है तेकि जाम साब ने अपने दोस्तों पे इत्यादियों पे फखर का इज़ार किया आज और जाम साब ने बड़े फिराख दिली और जमूरी सोच को मंदे नज़र रखते हुए ने इक तेकि अपने ताम कार्टर्ली अपने बलुच्तान अमामी पार्टीifiques हैं उंको डे दिया है और अक्तियार उनके पास है और निगुशियेशन का अमल जारी हैं कोशिश हमारी यह है कि हमारी बाप पार्टी परसमें जाना चारे हैं क्योंकि पार्टी के सदारत से तो पहले ही वो मुस्ताफी हो गए और अब हम देख रहे हैं कि कल 11 बजे वोटिंग है तो कुछ चांसे हैं कि उससे पहले ही उनको कह दिया जाएगा कि आप जो हैं वो इस्तीफा दे दें देखे जाम कमाल साब अपनी जमात कोई के मस्तक्बिल को बचाने के लिए कोलिशन को इंटेक्ट रखने के लिए और पीडियम के ग्राइंड डिजाइन और साज़िश को नाकाम बनाने के लिए कोई भी फैसला कर सकते हैं और उन्हें अपने ट्वीट में भी का है कि वो आनर पार्टी एकितिए है तैनर काम्याप हो भी जाती है तब भी चीफ मिनिस्टर बाप पार्टी के हैं तो बाप पार्टी को नुकसान हुआ। तरीक के अदम इतमाद नाकाम भी हो जाती है चुंकि बाप पार्टी ने ये तरीक के अदम इतमाद जो है सब्मिट किया है तब भी जो पुजीशन खराब होगी बाप पार्टी की होगी तो इस वक्त फोकस जाम कमार साब का बतोर पार्टी सरवराई ये है कि बाप PARTY इंटर्क्ट रहे, बाप PARTY में जो आलरेडी डेमिजिस हुए हैं, वो रिड्रेस किये जा सके, अगले महीने एलेक्शन होने हैं, और एलेक्शन की तैरिया की जाए है, और थीन साला में बेत्रिंग करकार कर लिए बाप PARTY वो जारी वासारी रहे, दुसरी बात किसी मिनिस्टर के साथ कुर्बत को भी अपने लिए हार समझते थे हाप गुजशता चंद दिनों से देखें कैसे बाप पार्टी वालों के साथ मिल गए हैं और बाप पार्टी के करारदाद को कैसे सपोर्ट कर रहे हैं उसके कॉलिशन पार्टनर्स पर तंकीद करते थे प्राइमिनिस्टर इमरांग खान पर तंकीद करते थे पीटी आई पर तंकीद करते थे और पीडियम जो है पीटी आई और उसके कॉलिशन पार्टनर्स के खिलाफ तहरी चला रही है लेकिन इक्तिदार ने इनको इतना हंदा कर दिया है और बुख्ज जाम कमाल साब में ये अपने सारे नजरियात, अपने असूल, अपने अफकार सारे बुला के एक चीज तो बड़ा अच्छा हुआ इस एक महीने में जो नजरियात, अफकार, सियासत की बात करते थे, जमूरियत की बात करते थे ये सारे एक्सपोज हो गया, इस वकत जो है, नबंदा रहा, नबंदा नवाज, सबी एक सफ में कड़े हो गए ये भी आप के लिए, मेरे लिए, सब के लिए, ये बहुत बड़ी बात है, जो इंकलाबी बाते थे, वो कैसे एक्सपोज हो गए है बाकी इस दे बात की बात करते हैं अब की बात करता लेंगे तो इस बात के ये समझ में आ रहा है जैसे कल वोटेंग से पहले ही हम ख़बर सुन रहे होंगे कि उन्होंने खुदी इस्तीफा दे दिया है मैं एक सवाल जमाल दीनी साब आप से करके फिर मैं जुल्फिकार साब के जानब जाओं कि ये बात इसमें कितनी सदातत है जो हम सुन रहे हैं कि ये कहा गया कि अगर करारदाद ये वापस ले ली जाए तहरीक एदम इतमाद नहीं आती है इसको वापस ले लिया जाता है तो जो अनले को ओना तनके का सारा जो डूपे वाला है उन्यका सारा ये जाम साब जो और worn दे बादे हैं किए लोगतियां की हैं कि अन्हें उपसे पहले से आज तक ले उन घलतियों मैं आपको बताओं मैं आपको आपके सामने बताता हूं कि मुझे किसी से कोई तो कोई है नहीं कि बरुश्टान के मसायद आज के जाम साबर कल कोई और वजीर आला है उनसे सॉल्व कर सकते हैं लेकिन एक चीज़ है जो डिस्क्रिमिनेशन मैं बार बार बता रहा हूं कि अपोजिशन के नुमाइंदे जो अवामी नुमाइंदे जो ओट ले चुके हैं अगर उनकी मुझालवीन को आप इसी तरह समयारते पिरते रहेंगे उन्हें बेहिंत्या फंड देंगे उन्हें जो अनवाजिए देंगे आप अपॉजिशन को वोई फंड जो आप अपने ने लेते हैं, हो रही बात जलना जाम साब़ की तारीफ, तारीफ तो जारैं जलना जाहिए जो भी बंदा उसके करें को भी तयार नहीं है तो एक चे एक निए एक मिड़ें ऐसे लोग हैं मैं कहता हूँ जामसाब के गुरुप में साथियों में अच्छे लोग बिल्कुल हैं मैं नहीं कहता हूं कि नहीं लेकिन उनमें से जोने चंद ऐसे लोग happens जोनों ने जाम साहब को लियाए गलत अंदादे गलत तरीकों पे डलवा दिया नफरते उनों ने वहाँ पे उनके जहने मुझमित करवा दी पहवस करवा दी और जाम साहब उनकी बातों में आकर आज इस मौर पे करें हैं कि उनके साथी खुद उसके करीब आने से कत राते हैं उसके दूर बागने की कुछ करते हैं और रही बात जब इस्तिफा की मैं कहता हूं कि इस्तिफा ओ दे ना दे कल ग्यारा बजे तक मेरा खल में तवाम चीजें क्लियर हो जाएंगी अगर बेज़ती से उन्होंने बच रहा है तो सुबारा जो बचे जाएगा अगर जैसे आप लोके आपके पास है तो पर जामतमाल साब जाहर है उनका फूचर बतौर सीएम साहब जो हत्म हो जाएगा साधिया एक चीज़ मैं थोड़ा सारा किलियर करूंगा देखें मैं इस बात से इतिफाक नहीं करता कि बेज़ती और इज़त और ये बात ये है कि ये जमूरी हम और खासकर खासकर एक आम आदमी ये बात करे तो ठीक है हम तो सारे वो पर जो अलेक्टेड लोग या या पा कोई वो नहीं था ये जमूरियत कैसा है आज अगर मेरे ख्याल में मेरा अपना ये ख्याल है कि पहले उन्होंने इस तीफा नहीं दिया आज वो डिमांड ये अगर ये करेंगे ये बहुत ही बेवकुफी वाली बात होगी कि अगर वो आज ये डिमांड रख रहे हैं कि मैं समझता हूँ कि अब ये रहे बहुत बेतर हो न के लिए यह होगा कि वो इस तीफा ना दें और निकालें और क्या उन्होंने को निकाला उस वैठना तो है ना वो तो उसमें वो नहीं होगा ले कि अब ही क्लियर होगा कल 11 बज़े तक क्लियर में मैं उनको जाना पड़े जाम साप के पास जब नहीं हैं लोग जाना पड़ेगा लेकिन मैं ये ख्राम ज़ना है कि मुशक्र क्या है कि बाहिर का इंफून्स बहुत ज्यादा है यह तो जाती है यह जानती हैं और हमारे पैनलिस्स सब जानते हैं कि इसलामबाद का बड़ा असर रहे बलुशतान पर ब और आज भी जो कुछ हो रहा है कुदूर्स साफ आ रही है तो वी इसलामबाद साब के लोग है, उन्ही की उससे आ रहे है नेक्स जो आपने बताया आपने जो नेक्स बताया अभी तक एक तो जो टॉप कंडिडेट है जो फेवरेट है कुदूस बिजिन्जो साब है और कुदूस बिजिन्जो साब जो है पहले भी तजर्बा उनको है चे महीने का और ये वही वजू हाथ तो नहीं है जोल फेकार साब के जिन लोगों के वो फेवरिट हैं जैसे आपने कहा कि सादिक संजरानी साब के बड़े पसंदीदा हैं जी जी बिलकुल देखें मैं बहुता हूं मैं तो ये पूरा क्रेडिट सादिक संजरानी साब को देता हूं कि उन्हों ने शुरू दिन से ही दो तीन मरतबा अटेम्ट करवाया नहीं हुआ इस अटेम्ट में वो कामयाब हो गए जस तरह पिछली को हाथ से पकड़कर ये ख़बारात में तस्यूरें चपी हुई हैं कि उनको कि कुर्सी पर बिठाया और ये कहा कि ये हमारा है अलाके वो नून के थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के थे और वो एक रिवाल्ड करके आए थे तो ये क्रेडिट मैं समझता हूं कि इनको है साधिक संचानी साब को ये उन्होंने वो सारा कुछ मैनेज किया और बेतर अंदाज में मैनेज किया और वो उनका वो कंडिडेट है और उसके अलावा ज़ोर बुलेदी साब का भी नाम लिया जा रहा था और शायद मेरे खाल में जहूर बुलेदी साहब को कुछ लोग समझे हैं, बुलेदी साहब लेकिन जाहरे अब्दुल्कदूस बिजिंजर साहब इस वक्त वाट फेवरिट हैं, मैं मीर ऐसे दुल्ला साब आपसे भी जानना चाहूंगी, देखें तीन साल जो चीज ना हो सकी या जो आज आपके तहफुजात हैं, जो शिक्वे शिकायात हैं, क्या चीज इस बात की जामन होगी, या कौन इस बात की गैरेंटी दे सकेगा, कि आइंदा के जो दो साल हैं, वो जो आप लोगों की ग्रीवेंसेज रही हैं, फंड्स के हवाले से, या दिगर मामलात के हव कर वो हल हो जाएंगी या उनको सुन लिया जाएगा या उनका कोई ना कोई सुलूशन निकलाएगा मैं तो यह दावा नहीं कर सकता हूं कि अभी एक बजट रह गया है चार बजट से गुज़र गए हैं और 18 मैंने रह गए हैं सवा तीस हम उख गज़र गए हैं इन 18 मैंनों बोध बलुजस्तान मे डिव्लोमेंट होगा तारीखी डिव्लोमेंट होगा पस्माद्धी खतम होगा यह मैं नहीं कह सकता हूं यह ढावना हैं कर सकता हूं लेकिन हम सिर्फ जाम को हटाने के लिए जाम साहब को इस मनसब से अटाने के लिए ना हमारा जाती खुआशात हैं कि इसको हम हटाएं दूसरे को लेकी आएं हम ये चाहते हैं कि एक तब्दीली बलुजस्तान में महसूस करें लोग बलुजस्तान के जितने लोगों को फंड मिले डिवलमेंट के अवाले से और इस डिवलमेंट के असरात अवाम तक पहुंचें यहां भी रुजगारी है बलुजस्तान में बार्डर पहले सिलसला चल रहा था हमारे इरान के बार्डर से वह भी हम चाहते हैं कि रोजगार के मौाक्ष लोगों को मिलें जहां तक कुछ साथी जो बैठे हैं लियाकत की जगह आपकी दूरूस तरीकिन आपने अपनी बात के आगाज में कहा कि आथारा महीने सिर्फ रह गए गये तो वह जो तबदीली आप चाहते हैं वह पिर इन्हीं अठारा महीनों में सिर्फ रशिफ जाम साथ के जाने से और उनकी जगा पर बिजिंजो साथ भुतानी साथ या कोई और आजाए वो तबदीली आजाएगी हम नहीं कहते हैं कि आटारा महीने में बड़ी तबदीली आएगी लेकिन हम ये जरूर कहेंगे कि यहां रोजाना जो रिड जो ने वहां आफीस हैं जाम साथ के वहां कमसकम अकुरान से लाश आके यहां एक अपते में नहीं रखी जाती हैं यहां यह तो नहीं होगा कि यहां डाक्टरों के सर पे लाटियां बरसाई जाएंगी यहां यह तो नहीं होगा कमसकम मजदूरों को मारा जाएगा यहां यह तो नहीं होगा कि हर मकतबे फिकर को इस तरीके से डील किया जाएगा कि उसकी कोई जरूरती नहीं नहीं हम मिल ब जगा ये किलियर है कि जाम साहब ने अपने दोर एक्तिदार में वो बड़ी दावे तो कर रहे हैं उन से ये पूचा जाए कोवेट के टाइम पे बड़े पेमाने पे यहां जो खरीदारी की गई अरबों रोपे के उस पे अगर इंक्वारी बिटा जाए तो उसकी गोड़ ग जाहर है यहां पर तो कल पता चल जाएगा जाम साहब के बाद फिर अगला कैंडिडेट कौन होगा उसके नाम भी हमारे सामने आ जाएंगे लेकिन अभी तक अब्दुल कुदूस बिजिन जो जो होट फेवरिट हैं अगले वजीर आला बलोचस्तान के लिए और एक और ची साहब लेकर शैवानी साहब और सेनेटर जहांजेब जमाल दीनी साहब बहुत बहुत शुक्रिया प्रगैम में तश्रीफ आवरी का जोइंग करने का अधस अल फूर तनाइट आइट आप है बहुत शुक्रिया खुदा आफिस